बैंकिंग क्षेत्र में तमाम सुधारों के तहत केंद्र सरकार ने फैसला किया है कि ईमानदार कर्जदारों के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों से कर्ज लेना आसान बनाया जाएगा, जबकि बड़े लोन डिफॉल्टरों पर कड़ी निगरानी होगी। इसके साथ ही करोड़ रुपए से ज़्यादा के कर्ज के मामले में किसी भी नियम के उल्लंघन की रिपोर्ट देना भी ज़रूरी कर दिया गया है। इस योजना का मकसद कर्जदारों की ईमानदारी को पुरस्कृत करना और सही कर्जदारों की ज़रूरत के लिए कर्ज की व्यवस्था को आसान और बाधा रहित बनाना है। इसके साथ ही सरकार ने कहा है कि वो सार्वजनिक क्षेत्र के 20 बैंकों में 31 मार्च से पहले अट्ठासी करोड़ रुपए निवेश करेगी। इस फैसले के बाद रेटिंग में सुधार आया है। अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने सार्वजनिक क्षेत्र के 18 बैंकों की रेटिंग को नकारात्मक से स्थिर किया है। विभिन्न तकनीकी उपायों के अलावा जीएसटी रिटर्न से भी बैंकों को नकदी प्रवाह की काफ़ी जानकारी मिल सकेगी। इस आधार पर भी बैंक ऋण मंजूरी के बारे में फैसला कर सकते हैं। इससे पहले सुधारों की घोषणा करते हुए वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा था कि बड़े कर्ज देने के सख्त नियम तय किए गए हैं। Bureau report, APN.